Jai Hind, welcome to today exam classes. दोस्तों इस वीडियो में हम 50 ऐसे मोस्ट इंपोर्टेंट राजस्थान के क्वेश्चन आंसर याद करेंगे जो आपके राजस्थान ग्राम विकास अधिकारी मेंस, रीट, पुलिस कांस्टेबल और फॉरेस्ट गार्ड जैसे एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाले संभावित मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। अगर दोस्तों आप भी राजस्थान ग्राम विकास अधिकारी मेंस, रीट, पुलिस कांस्टेबल जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी मोस्ट इंपोर्टेंट राजस्थान के क्वेश्चन आंसर को जरूर याद करें, क्योंकि दोस्तों ये सभी क्वेश्चन हैं जो बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चन आंसर हैं और इन सभी क्वेश्चनों को हम व्याख्या सहित इन सभी क्वेश्चन आंसर को समझेंगे। इसलिए दोस्तों इन सभी सवालों को आप जरूर याद करें। तो चलिए दोस्तों देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, राजस्थान में राजनीतिक चेतना का जनक किसे कहा जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी अर्जुन लाल सेठी हैं, जिनको राजस्थान में राजनीतिक चेतना का जनक कहा जाता है। किसे कहा जाता है राजनीतिक चेतना का जनक राजस्थान में? अर्जुन लाल सेठी को। और अर्जुन लाल सेठी का जन्म है वो 1880 में जयपुर के जैन परिवार में उनका जन्म हुआ था। कहाँ पर हुआ था अर्जुन लाल सेठी का जन्म? जयपुर में 1880 में, जिनको राजस्थान में राजनीतिक चेतना का जनक कहा जाता है। दूसरा क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार द्वारा पहली बार सौर ऊर्जा नीति कब घोषित की गई थी? तो दोस्तों राजस्थान सरकार द्वारा पहली बार सौर ऊर्जा नीति है वो 13 अप्रैल 2011 को घोषित की गई थी, जबकि राजस्थान सरकार द्वारा सौर ऊर्जा नीति तथा पावन एवं हाइब्रिड ऊर्जा नीति है वो 18 दिसंबर 2019 से लागू की गई थी। दोस्तों ये सवाल है काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, इसलिए इस सवाल को आप जरूर याद रखें। अगर दोस्तों ऐसे पूछे कि राजस्थान सरकार द्वारा पहली बार सौर ऊर्जा नीति कब घोषित की गई थी, तब जवाब होगा 13 अप्रैल 2011 को। अगर सौर ऊर्जा नीति एवं पावन हाइब्रिड ऊर्जा नीति पूछे तो तब क्या जवाब होगा? 18 दिसंबर 2019। तो इस सवाल का सही जवाब कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा ऑप्शन ए है, वो सही जवाब हो जाएगा। यानी राजस्थान सरकार द्वारा पहली बार सौर ऊर्जा नीति है वो वर्ष 2011 में 13 अप्रैल को घोषित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में प्रावधान है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाएगी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी अनुच्छेद 164 में प्रावधान है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाएगी। किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 164 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सूती वस्त्र के लिए अधिकांश कच्चा माल किन जिलों से प्राप्त होता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी गंगानगर और हनुमानगढ़ जिलों से राजस्थान में सूती वस्त्र के लिए अधिकांश कच्चा माल प्राप्त होता है। किन जिलों से होता है कच्चा माल सूती वस्त्र के लिए? गंगानगर और हनुमानगढ़ जिले से, क्योंकि यहाँ पर राजस्थान में सबसे ज़्यादा कपास की खेती की जाती है, इसलिए सूती वस्त्र के लिए अधिकांश कच्चा माल है वो गंगानगर और हनुमानगढ़ जिलों से ही प्राप्त होता है।
अगला क्वेश्चन है, शिक्षा का अधिकार कानून कब से लागू किया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी 1 अप्रैल 2010 को मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने पूरे देश में शिक्षा का अधिकार आरटीआई अधिनियम 2009 को लागू किया गया था। कब लागू किया था? 1 अप्रैल 2010 से। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर स्थापित किया गया है। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी चित्तौड़गढ़ जिले के कपासन में राजस्थान राष्ट्रीय केमिकल्स एवं फर्टिलाइजर्स को स्थापित किया गया है। कहाँ पर? चित्तौड़गढ़ के कपासन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के वे मुख्यमंत्री कौन थे जो प्रथम विधानसभा विधानसभा चुनाव में ही चुनाव हार गए थे? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी जयनारायण व्यास राजस्थान के मुख्यमंत्री थे जो अपने प्रथम विधानसभा चुनाव में ही चुनाव हार गए थे। कौन हार गए थे? जयनारायण व्यास। अगला क्वेश्चन है, रीको की सहायता से जयपुर में मानपुर और माचेड़ी को विकसित किस लिए किया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी जयपुर में मानपुर और मचेड़ी को रीको की सहायता ने चमड़ा कॉम्प्लेक्स के रूप में विकसित किया गया था। किसके रूप में? चमड़ा कॉम्प्लेक्स के रूप में। किसको? जयपुर में मानपुर और मछड़ी को। और किसकी सहायता से? रीको की सहायता से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चैत्र माह में केला देवी का मेला निम्न में से किस स्थान पर भरता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी चैत्र माह में केला देवी का मेला राजस्थान के करौली जिले में भरता है। कहाँ पर भरता है केला देवी का मेला? करौली जिले में। और किस माह में? चैत्र माह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरतपुर में स्थित सिमको वैगन फैक्ट्री की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई थी? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी भरतपुर में स्थित सिमको वैगन फैक्ट्री की स्थापना है वो दूसरी पंचवर्षीय योजना में की गई थी। किस पंचवर्षीय योजना में सिमको वैगन फैक्ट्री की स्थापना की गई थी? दूसरी पंचवर्षीय योजना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का वह जिला जो अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों सीमाएं रेखाएं बनाता है। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी राजस्थान का श्री गंगानगर जिला है जो अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों सीमा रेखाएं बनाता है। कौन सा जिला? गंगानगर जिला।
अगला क्वेश्चन है, ऊपर माल पंच बोर्ड की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी विजय सिंह पथिक द्वारा ऊपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना साल 1917 में की गई थी। कब की गई थी पंच ऊपरमाला पंच बोर्ड की स्थापना? 1917 में। और किसके द्वारा? विजय सिंह पथिक द्वारा। अगला क्वेश्चन है, जैसलमेर के स्वतंत्रता सेनानी एवं प्रजामंडल आंदोलन के कार्यकर्ता सागरमल गोपा का देहांत कैसे हुआ था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी साल उन्नीस सौ छियालीस में जेल में उनको मिट्टी का तेल डालकर जेल में उनकी हत्या कर दी थी। किनकी? सागरमल गोपा, जो जैसलमेर के स्वतंत्रता सेनानी एवं प्रजामंडल आंदोलन के कार्यकर्ता थे, जिनकी कैसे निधन हुआ था? जेल में उनको मिट्टी का तेल डालकर साल उन्नीस सौ छियालीस में उनकी हत्या कर दी गई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भेड़ की नस्ल चक्री के नाम से जानी जाती है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी मगरा है भेड़ की नस्ल, जिनको चक्री नाम से भी जाना जाता है। किस नस्ल को? मगरा नस्ल की भेड़ की नस्ल है, जिनको चक्री के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के नागौर, पाली, बाड़मेर एवं जैसलमेर जिलों में मुख्यतः कौन सी मृदा पाई जाती है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी राजस्थान के नागौर, पाली, बाड़मेर एवं जैसलमेर के जिलों में बुलई मृदा है वो पाई जाती हैं। कौन सी मिट्टी? बुलई मृदा मिट्टी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोधपुर के एक थंबा महल का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी राजस्थान के जोधपुर के एक थंबा महल का निर्माण अजीत सिंह द्वारा करवाया गया था। किसके द्वारा? अजीत सिंह के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ादी के समय भारत में कुल पाँच सौ बासठ रियासतें थी, जिसमें से राजस्थान में कितनी रियासतें थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी आज़ादी के समय भारत में कुल पाँच सौ बासठ रियासतें थी, लेकिन राजस्थान में कुल उन्नीस रियासतें थी। कितनी थी? उन्नीस रियासतें। अगर भारत की पूछे तो कितनी थी? पाँच सौ बासठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीमूचना हत्याकांड का संबंध किस किसान आंदोलन से है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है सी यानी नीमूचना हत्याकांड का संबंध राजस्थान के अलवर किसान आंदोलन से संबंधित है। किससे है? अलवर किसान आंदोलन से। और नीमूचना हत्याकांड को दूसरा जलियांवाला हत्याकांड भी कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन है, भाखड़ा नांगल सिंचाई परियोजना का संबंध किन राज्यों से है? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी राजस्थान, हरियाणा और पंजाब, इन तीनों राज्यों का संबंध है वो भाखड़ा नांगल सिंचाई परियोजना से है। और राजस्थान को इस परियोजना से 15.22% जल मिलता है। कितना प्रतिशत? 15.22%। किस परियोजना से? भाखड़ा नांगल सिंचाई परियोजना से, जो राजस्थान, पंजाब, हरियाणा की एक साझी परियोजना है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में प्रथम बार राष्ट्रपति शासन लगने के तुरंत बाद मुख्यमंत्री पद की शपथ किसने ली थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी मोहनलाल सुखाड़िया हैं, जो राजस्थान में प्रथम बार राष्ट्रपति शासन लगा था उसके तुरंत बाद मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। किसने ली थी? मोहनलाल सुखाड़िया। और राजस्थान में प्रथम बार साल उन्नीस सौ सड़सठ में राष्ट्रपति शासन लगा था। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के पहले कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी उदयपुर जिले में राजस्थान में पहले कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। जबकि दूसरा कृषि विश्वविद्यालय है जो बीकानेर में स्थापित किया गया है। पहला कहाँ पर किया गया था? उदयपुर में, और दूसरा कहाँ पर? बीकानेर जिले में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में पोमचा किसे कहते हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी महिलाओं की जो ओढ़नी होती है जिनको पोमचा नाम से जाना जाता है। और पोमचा है वो जयपुर का एक प्रसिद्ध ओढ़नी है। कहाँ की? पोमचा कहाँ का प्रसिद्ध है? जयपुर का प्रसिद्ध है, जो एक महिलाओं की ओढ़नी के रूप में जाना जाता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा दुर्ग यूनेस्को में विश्व विरासत दुर्ग में शामिल नहीं है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी मांडलगढ़ दुर्ग है राजस्थान का, जो यूनेस्को में विश्व विरासत दुर्ग की सूची में शामिल नहीं है। कौन सा दुर्ग? मांडलगढ़ दुर्ग। जबकि जैसलमेर दुर्ग, आमेर का दुर्ग और गागरोन का दुर्ग है जिनको साल 2013 में यूनेस्को की विश्व विरासत की सूची में शामिल कर दिया गया था। जबकि मांडलगढ़ दुर्ग है वो यूनेस्को में विश्व दुर्ग विरासत की दुर्ग में शामिल नहीं है। अगला क्वेश्चन है, बम नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध नृत्य है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी बम नृत्य है जो राजस्थान के भरतपुर जिले का प्रसिद्ध नृत्य है। कहाँ का नृत्य प्रसिद्ध है बम नृत्य? भरतपुर जिले का। और बम नृत्य को नई फसल के आगमन पर किए जाने वाला नृत्य है।
अगला क्वेश्चन है, किराड़ू बाड़मेर का सोमेश्वर मंदिर किस शैली का बना हुआ है? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी गुर्जर प्रतिहार शैली में किराड़ू बाड़मेर का मंदिर सोमेश्वर मंदिर है जो गुर्जर प्रतिहार शैली में बना हुआ है। किस प्रतिहार शैली में? गुर्जर प्रतिहार शैली में। और किराड़ू के मंदिर को राजस्थान का खजुराहो भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, रणकपुर मंदिर किस तीर्थकार को समर्पित है? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी रणकपुर का जो मंदिर है जो जैन तीर्थकार आदिनाथ को समर्पित है। किसको समर्पित है रणकपुर मंदिर? आदिनाथ को। और रणकपुर मंदिर का निर्माण है जो चौदह सौ उनचालीस में हुआ था और ये राजस्थान के पाली जिले में मथई नदी के किनारे पर बसा हुआ है। किस नदी के किनारे? मथई नदी। और किस जिले में? पाली जिले में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में बालिकाओं के लिए 1932 ईस्वी में जन कन्या विश्वविद्यालय किसके द्वारा स्थापित किया गए थे? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी जय नारायण व्यास के द्वारा राजस्थान में बालिकाओं के लिए साल 1932 में जन कन्या विश्वविद्यालय स्थापित किए गए थे। किसके द्वारा? जय नारायण व्यास के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के नाथरा की पाल क्षेत्र में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी राजस्थान के नाथरा की पाल क्षेत्र में लोहा का खनिज सबसे अधिक पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? लोहे का अयस्क, जो कहाँ पर? नाथरा की पाल। नाथरा की पाल है जो राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित है। जबकि दोस्तों राजस्थान में सबसे अधिक लोहा है वो जयपुर जिले में पाया जाता है। कहाँ पर पाया जाता है? जयपुर जिले में। जबकि नाथरा की पाल क्षेत्र है वो उदयपुर जिले में है, वो भी लोह अयस्क के लिए जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान के किस जिले में 10 के जनसंख्या जन वृद्धि दर न्यूनतम रही थी? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी राजस्थान के गंगानगर जिले में साल 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर है वो गंगानगर जिले में रही थी, जबकि सर्वाधिक है वो बाड़मेर जिले में रही थी। कहाँ पर? बाड़मेर जिले में सबसे जनसंख्या सर्वाधिक रही थी, जबकि न्यूनतम वो किस रही थी? गंगानगर जिले में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के कौन से जिले में जनसंख्या का सबसे कम घनत्व पाया जाता है? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी राजस्थान के जैसलमेर जिले में सबसे कम घनत्व पाया जाता है। जैसलमेर के बाद बीकानेर, बाड़मेर, चूरू, जोधपुर, इन सभी जिलों में सबसे कम घनत्व पाया जाता है, जबकि सबसे ज़्यादा घनत्व कम घनत्व है वो जैसलमेर में। अगर सबसे ज़्यादा का पूछे तो जयपुर और भरतपुर जिले हैं जिसमें सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, आजीविका पर मिशन की स्थापना करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी आजीविका मिशन की स्थापना करने वाला भारत का पहला राज्य राजस्थान राज्य बना है। कौन सा राज्य? राजस्थान राज्य। और आजीविका विकास परिषद की स्थापना है वो साल 2010 में की गई थी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजपूतों के किस वंश ने जयपुर रियासत पर शासन किया था? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी राजपूतों के कसावा वंश थे जिन्होंने जयपुर रियासत पर शासन किया था। किस वंश ने? कसावा वंश ने। अगला क्वेश्चन है, आठवीं से दसवीं शताब्दी तक राजस्थान के किस राजपूत वंश का वर्चस्व रहा था? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी आठवीं से दसवीं शताब्दी तक राजस्थान में प्रतिहार राजपूत वंश थे जिनका वर्चस्व रहा था। कब? आठवीं से दसवीं शताब्दी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयपुर के संस्थापक सवाई जय सिंह के दरबार में विद्याधर चक्रवर्ती कौन था? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी विद्याधर चक्रवर्ती जयपुर के संस्थापक सवाई जय सिंह के दरबार में एक वास्तुशास्त्र था। कौन था? वास्तुशास्त्र था विद्याधर चक्रवर्ती। और विद्याधर चक्रवर्ती हैं जो जयपुर के वास्तुकार भी माने जाते थे। कौन? विद्याधर चक्रवर्ती। अगला क्वेश्चन है, नवीन राजस्थान नामक समाचार पत्र के संस्थापक कौन थे? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी विजय सिंह पथिक हैं जो राजस्थान में नवीन राजस्थान नामक समाचार पत्र के संस्थापक थे। कौन थे? विजय सिंह पथिक। अगला क्वेश्चन है, सिरोही राज्य प्रजामंडल का संस्थापक कौन था? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी गोकुल भाई भट्ट हैं जिन्होंने 23 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को सिरोही राज्य प्रजामंडल की स्थापना की थी। कब की गई थी? 23 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस में। और किसने की थी सिरोही राज्य प्रजामंडल की स्थापना? गोकुल भाई भट्ट ने। अगला क्वेश्चन है, नानक भील देवालाल गुर्जर का संबंध निम्न में से किस आंदोलन से था? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी नानक भील व देवालाल गुर्जर का संबंध है वो बूंदी किसान आंदोलन से था। किस आंदोलन से था? बूंदी किसान आंदोलन से। और किसका? नानक भील व देवालाल गुर्जर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजपूताना के भौगोलिक क्षेत्र को राजस्थान नाम कब दिया गया था? तो इसका सही जवाब कैसा है? ऑप्शन डी है वो 26 जनवरी 1950 को राजपूताना के भौगोलिक क्षेत्र को राजस्थान नाम दिया था। कब दिया था? 26 जनवरी 1950 को।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की किस रियासत को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आश्चर्य कहा था? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी जैसलमेर रियासत थी जिनको पंडित जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आश्चर्य कहा था। किस रियासत को? जैसलमेर रियासत को। दोस्तों नेक्स्ट अंतिम क्वेश्चन है, मुहर्रम के अवसर पर प्रयोग में लिए जाने वाला प्रसिद्ध वाद्य यंत्र कौन सा है? तो ऑप्शन है नगाड़ा, ताशा, मांदल या मंजीरा। इन चारों ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन सही है वो आप कमेंट में जरूर लिखकर बताइए। और दोस्तों ये थे 50 राजस्थान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो आपके राजस्थान ग्राम विकास अधिकारी मेंस, रीट, पुलिस कांस्टेबल और फॉरेस्ट गार्ड जैसे एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाले संभावित क्वेश्चन आंसर थे। उम्मीद करता हूँ ये सभी सवाल आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों इन सभी सवालों का PDF है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए Jai Hind, वंदे मातरम।